नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट आर के, और आप देख रहे हैं आर के TRADING। दोस्तों शनिवार का दिन है और तारीख है आपके लिए 24 सितंबर 2022, आपके लिए एक्चुअली सारे लोगों के लिए है, मेरे लिए भी। लेकिन शनिवार का दिन, जैसा कि मैं बार-बार आप लोगों को कहता हूँ, शनिवार और रविवार, सैटरडे और संडे जो होता है लर्निंग डे होता है। आपको लर्निंग के लिए फोकस करना है। ऐसे तो लर्निंग रोज होना चाहिए, लेकिन ये स्पेशली इसलिए ये दिन रहता है ना कि पूरा सप्ताह का, पूरा हफ्ता का, पूरा एक वीक का समरी दिमाग में आता है कि कहाँ क्या गलती हुई, कहाँ क्या हम लोगों ने सही काम किया, कहाँ गलत किया, क्या देखना चाहिए था, क्या मिस कर दिया। तो इन सब चीज़ को ध्यान देना है। और अभी जो मैं बात करूँगा, बिल्कुल अभी मेरे पास एक व्यूअर के मैसेज आए हुए थे कमेंट सेक्शन में। जैसे कि आपको पता है मैं किसी न किसी का आंसर देने की कोशिश करता हूँ और उसमें बहुत सारी चीज़ों को समझाने और सिखाने की बात करता हूँ। तो आपको यहाँ पे ये समझना है, सवाल क्या था उनका। उनका सवाल था कि हम लोग जो है ना, जब प्रॉफिट होता है ना सर, तो हम लोग निकल जाते हैं काट के, और लॉस होता है तो बैठे रहते हैं। ये एक कॉमन सवाल है, ये कॉमन क्वेश्चन है सर कि जब सर प्रॉफिट होता है ना तो तुरंत से हम लोग काटते हैं और भाग जाते हैं, और जब लॉस होता है तो चुपचाप से बैठे रहते हैं सर। तो इससे हम कैसे निजात पाएँ, इससे हम कैसे इस समस्या से दूर हो। तो ये समस्या जो दोस्तों, ये समस्या सबके साथ होता है कि प्रॉफिट में लोग जल्दी निकल जाते हैं, लॉस में बैठे रहते हैं। पहला तो ये होता है। दूसरा कि मार्केट के हिसाब से, माने मार्केट अगर नीचे आ रहा है तो लोग सोचते हैं चलो नीचे आ रहा है, फिर मार्केट अचानक से ऊपर चला जाता है। आपने देखा होगा मार्केट ऊपर चला जाता है। और अगर आप मार्केट नीचे आ रहा है और आपने कोई चीज़ को शॉर्ट किया, सेल किया, तो आप बिल्कुल ठीक हैं, आप बिल्कुल साथ में आते हैं नीचे और पैसा बनाते हैं। लेकिन मार्केट फ्रिक्शन ऑफ सेकेंड में क्या करता है, मार्केट नीचे से ऊपर चला जाता है, नीचे से ऊपर चला जाता है तो आप चेंज नहीं कर पाते, हम लोग चेंज नहीं कर पाते कि हम लोग भी चुपचाप से क्या होता है कि मार्केट जब नीचे से ऊपर जा रहा होता है या आपका स्टॉक भी नीचे से जब ऊपर जा रहा होता है तो भी आप बैठे रहते हैं इस हिसाब से कि अब वो नीचे आ जाएगा, वापस से वो नीचे आएगा, चेंज नहीं हो सकते। फ्रिक्शन ऑफ सेकेंड में मार्केट चेंज हो जाता है, मार्केट बदल जाता है, हम लोग नहीं बदल पाते। तो ये सारी चीज़ें तो देखिए बिल्कुल लर्निंग प्रोसेस है, लेकिन मैं इस पर अभी बात पूरी करूंगा। लर्निंग प्रोसेस है ये पूरा, और पूरा प्रैक्टिस और आपको पेशेंस रखना पड़ता है। लेकिन ये सारी चीज़ें आपको ट्रेनिंग पीरियड में भी ये सीखने को मिलता है, समझने को मिलता है। ट्रेनिंग पीरियड का मतलब है कि मैं यहाँ पे कोई ट्रेनिंग का या कोर्स का प्रचार नहीं कर रहा हूँ, लेकिन एक इन्फॉर्मेशन सारे लोगों के लिए कि मेरा Intraday Trading कोर्स का नया बैच जो है वो अक्टूबर के लिए Enrollment स्टार्ट हो चुका है। आप Enrollment ले सकते हैं मोबाइल ऐप के थ्रू या फिर मेरे वेबसाइट के थ्रू। तो एक चीज़ तो ये समझ में आ गया कि मेरा बैच स्टार्ट है, लेकिन आगे बढ़ते हैं तो कैसे आप इस परेशानी से दूर हो सकते हैं, कैसे आप इस परेशानी से दूर निजात पा सकते हैं कि मार्केट के साथ साथ चेंज कैसे हो, मार्केट के साथ कैसे अपने बिहेवियर को बदल दें, फ्रिक्शन ऑफ सेकेंड में हम अपना माइंडसेट को कैसे बदल दें। बहुत मुश्किल है, सवाल जवाब होता है, शुरुआत में कोई भी चीज़ बहुत मुश्किल होता है। फिर से सुनिए, जवाब क्या है कि शुरुआत में अगर आपके पास प्रैक्टिस नहीं है, आपके पास पेशेंस नहीं है और आपने उसके ऊपर स्टडी नहीं किया तो कोई भी चीज़, बंदूक चलाना, जब आर्मी में जाते हैं लोग ट्रेनिंग के लिए, तो क्या बंदूक चलाना आता है क्या? रेयर ऑफ द रेयरेस्ट को आता होगा, लेकिन सबको ट्रेनिंग मिलता है ना, तभी तो वो बंदूक चलाना जानता है। किसी को मारना सिखाया जाता है तो मारना कठिन होता है, आप किसी को जान क्यों मारिएगा, वो बहुत दिक्कत वाली बात है। लेकिन वहाँ सिखाया जाता है कि जान लेना जो होता है ये आपके काम का हिस्सा होता है। अगर दुश्मन का जान लेना है तो वो अपने देश के लिए होता है, तो इसका मतलब क्या हो कि जान लेना उनको आता नहीं, उनको ट्रेनिंग में सिखाया जाता है कि किस तरह से आपको प्रोटेक्ट करना है, प्रोटेक्ट करते हुए दूसरे का जान भी जाता है, जान लेना भी पड़ता है अपने देश की रक्षा के लिए। तो वो क्या होता है, प्रैक्टिस के बाद उनको लगता है कि खून देख के भी ना, किसी का खून गिरता है ना तो शुरुआत में परेशानी होती है, खून देखा नहीं जाता, नहीं यार पूरा बॉडी हो गया, पूरा खून हो गया। लेकिन एक अभ्यस्त हो जाने के बाद फिर खून का आदी हो जाता है, खून देखता है भी तो उतना दिक्कत नहीं होता है। क्यों? क्योंकि वो उस माहौल में ढल चुके हैं, वो काम उनका दिमाग ने स्वीकार कर लिया है कि ये सारी चीज़ें हमारे काम का हिस्सा है, हमारे जॉब का हिस्सा है, ये हमें देखना पड़ेगा और ये हमारा आगे इसी में काम होगा। तो मार्केट में क्या होता है कि हम लोग जब मान लेते हैं कि एक ट्रेड मारा आपने, कोई ट्रेड मारा, एबीसीडी को भी लिया, एक ट्रेड लिया, सिंपल सा बाय कर लिया, कुछ नहीं देखा या जो भी देखा मार्केट ने ऊपर जा रहा है तो आपने क्या किया, चलो एक ग्रीन कैंडल बनी, मतलब ऐसे आता है ना, एक ग्रीन कैंडल बनी, लोगों के दिमाग में आता है ग्रीन कैंडल बनी, बाय कर लिया। हालाँकि ऐसा होता नहीं कि हर ग्रीन पे बाय और हर ग्रीन पे अगर सेल, हर रेड पर सेल होने लगे तब तो दिन भर मार्केट आपसे ट्रेड करवाएगा, buy red buy sell buy sell, समझ रहे। तो ऐसा होता नहीं है, वो सारी चीज़ें लर्निंग में काम आएगी, लर्निंग के लिए लर्निंग में बताया जाता है। लेकिन ये चीज़ें आप समझिए कि आपने एंट्री मार लिया, सब कुछ देख लिया, मार्केट ऊपर है, डाउ ऊपर है, पॉजिटिव है, एस जी एक्स NIFTY ठीक है, आपका NIFTY भी ठीक है, BANKNIFTY भी ठीक है, आपका स्टॉक भी ठीक है, ऊपर चला गया और एक घंटा चला, उसी रेंज में चला, ऊपर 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 चला, आप भी खुश हो रहे हैं। अचानक एक न्यूज़ आती है या कुछ भी, मार्केट प्रॉफिट बुकिंग का शिकार हो जाता है और ऊपर से नीचे आने लगता है। लेकिन आपका स्टॉक भी ऊपर जा रहा होता है और उसके साथ वो नीचे आ, आ रहा होता है। आप अब क्या करते हैं, ध्यान से, अब आप क्या करते हैं, दो उपाय होता है, या तो आप प्रॉफिट बुक कर लेते हैं, अगर आप प्रॉफिट में तो प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। तीसरा दूसरा चीज़ होता है या स्टॉप लॉस को कॉस्ट टू कॉस्ट कर देते हैं, अगर स्टॉप लॉस लगाया है तो। तीसरा क्या होता है, कुछ लोग स्टॉप लॉस नहीं लगाते तो वो क्या सोचते हैं, अच्छा नीचे आ रहा है, देखते हैं थोड़ा और ऊपर चला जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं होता, मार्केट चेंज हो चुका, मार्केट फ्रिक्शन ऑफ सेकंड में बदल गया और वो आपके लेवल को टच कर देता है। यानी कि पहले जहां पे आपका प्रॉफिट हो रहा होता है, पहले प्रॉफिट को कम करता है, प्रॉफिट को कम करने के बाद आपका जो बाइंग प्राइस होता है, एवरेज प्राइस, उसके पास में आके वो खड़ा हो जाता है, रुक जाता है वहीं पे, वहीं पे रुक जाएगा, ना उसके ऊपर जाएगा ना नीचे, वहीं पे वो घूमना शुरू करता है। आपको लगेगा कि अब यहाँ से तो वो वापस चला ही जाएगा ऊपर, हम तो एकदम बिल्कुल सही जगह ही ठीक है। वो अचानक से बहुत लंबा ऐसा लाइन मारेगा नीचे, आपका सपोर्ट तोड़ते हुए आपका एवरेज प्राइस के भी नीचे चला गया, यानी अब आपका सौदा लॉस में गया। आप चेंज नहीं कर पाए माइंड के साथ। देखिए मार्केट क्यों चेंज हो जाता है और हम क्यों नहीं चेंज हो पाते, क्योंकि हम, हमारा जो है ना इमोशन आता है उसमें, हमारा क्या आता है उसमें, इमोशन आ जाता है। इमोशन इसलिए आ जाता है क्योंकि हमें एक डायरेक्शन हमें हमारे घर में जीन्स में डाला गया हमें से कि डिसीजन लो और उस पर बने रहो। ध्यान से सुनिए, क्या दिया गया हमारे अंदर में, डिसीजन लो और उस पर बने रहो, ठीक है। तो ये चीजें हम लोग के अंदर में, परिवार में, माहौल में डाल दिया जाता है। जब भी आप बड़े बुजुर्ग से बात करिएगा, कहेगा बेटा क्या कर रहे हो जीवन में, तो कहिएगा डॉक्टर बनेंगे। बस सोच लियो ना बेटा, उस पर बने रहो, अडिग रहो, भले लाख बीस साल कोशिश कर लिया नहीं बने, फिर भी अडिग रहो। ये नहीं होता है। देखिए एक समय के बाद आपको बदलना पड़ता है। अगर आप नहीं बदलेंगे, क्योंकि समय तो बीत रहा है ना, समय तो बैठा नहीं है, समय तो बीत रहा है। अगर एक समय तक नहीं हो पाया सक्सेस तो उसको छोड़िए, शायद वो फील्ड आपके लिए ना हो, कोई दूसरा फील्ड आपका इंतजार कर रहा हो, आप वहाँ ट्राई मारिए। आप वहाँ, जैसे सचिन तेंदुलकर का एग्जाम्पल देता हूँ, क्या सचिन तेंदुलकर बॉलर बनने आए थे? सचिन तेंदुलकर को बॉलिंग में इंटरेस्ट था, वो बॉलिंग करना चाहते थे, लेकिन जब डेनिस लिली ने उनको देखा और उनके पास आए, वो बोले देखो बेटा, तुम्हारा जो ऑरा है, तुम्हारा जो स्ट्रक्चर है, तुम्हारा जो तरीका है, वो तुम्हारा कद काठी, तुम्हारा जो भी है, तुम्हारा बॉलिंग के लिए तुम नहीं बने हो, तुम बैटिंग में ट्राई करो। और उन्होंने उसका बात माना और उन्होंने बैटिंग में ट्राई किया। सचिन तेंदुलकर आज महानतम खिलाड़ी माने क्रिकेट का भगवान बन बैठे। तो आप जो फील्ड में मेहनत कर रहे हैं और एक समय तक में आपको वो नहीं आ पाया, नहीं सक्सेस कर पाए, तो कहीं ना कहीं आपको वो चेंज करने का ज़रूरत है। तो इसी तरह जब मार्केट ऊपर जा रहा होता है, आपका स्टॉक भी जाता है। जब मार्केट घूमा, जब वो आपका स्टॉक उसके साथ चल रहा है, आप देख तो रहे हैं कि मार्केट ऊपर जा रहा है तो आपका स्टॉक भी ऊपर जा रहा है, तो जब मार्केट घूम गया तो बहुत ज़्यादा संभावना है कि आपका स्टॉक भी नीचे आएगा, तो आप वहीं से काट के निकाल दीजिए। क्या दिक्कत होती है आपको काटने में, क्या परेशानी होती है बताइए, क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है काटने में, काट के निकाल दीजिए ना। और आपको लगता होगा नहीं अभी मेरा टारगेट नहीं आया, तब देखिए दो चीज़ें, अगर आप टारगेट के लिए वेट करते हैं बहुत बढ़िया, उसमें कहीं कोई बुराई नहीं है, तब आपको स्टॉप लॉस के लिए भी वेट करना पड़ेगा, तब आपको स्टॉप लॉस लेने के लिए तैयार रहना होगा। आपको माइंड को समझाना पड़ेगा कि अगर ये पहाड़ पे नहीं चढ़ पाया, कोई जगह से स्लिप करता है तो डायरेक्ट नीचे गिरेगा, तो मैं स्टॉप लॉस लेने के लिए माइंड से तैयार हूँ, मैं लॉस लेने के लिए माइंड से तैयार हूँ। अगर आप ये दिमाग में ले लेते हैं ना, तब आप मार्केट घूमे कि मार्केट ना घूमे, कि मार्केट कहीं भी रहे, आपका माइंड को कोई भी दिक्कत नहीं होगा, आपका Trading साइकोलॉजी में कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा और आप बहुत अच्छे ट्रेडर फिर बनेंगे, फिर बहुत अच्छे ट्रेडर बनेंगे, क्योंकि आपने डिसाइड कर लिया ना, या तो मैं टारगेट ले लूंगा भाई, या तो मैं स्टॉप लॉस ले लूंगा, इस बीच में कोई मोह माया ना, ना, उम, क्या कहते हैं उसको, हम लोगों के यहाँ एक कहावत चलता है, ना मैं उधो को जानता हूँ ना माधो को जानता हूँ। कहना ना तो टारगेट आएगा तो आएगा ठीक है, नहीं तो स्टॉप लॉस ले लेकिन मैं तैयार हूँ। बीच में मुझे कुछ पता नहीं, ना मैं उसको जानता हूँ ना मैं इसको जानता हूँ, मार्केट कहाँ जा रहा है, डाउ कहाँ जा रहा है, कौन कहाँ जा रहा है, उससे मतलब नहीं। हमको दो चीज़ चाहिए, टारगेट या स्टॉप। अगर ये डिसाइड करके आप Trading करना बैठेंगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो सबसे पहले आप जब भी सिस्टम खोलते हैं, मान लीजिए ये मेरा लैपटॉप है और आज मुझे ट्रेड करना है, सब बंद है, और आप जब इसको ओपन कर रहे हैं, सपोज आप इसको क्या उल्टा खोल रहा था क्या, चलिए इधर से खुलेगा। ये जब आप ओपन कर रहे हैं, सपोज ये इस तरह से ओपन किया, आपको पता हो जाना चाहिए कि आज आप क्या लेने वाले हैं और क्या देने वाले हैं। कहने का मतलब है कि आपको पता करके रखना पड़ता है अपने कागज पर, अपने माइंड पर, अपने कैलकुलेट करके रखना पड़ता है कि आज आप क्या देने आए हैं। फिर से सुनिए, मैं यहाँ पे क्या बोल, आज आप क्या मार्केट में देने आए हैं। जब आप अपना Trading सिस्टम सेटअप ऑन करते हैं तब आप ये मान के चलिए कि आज आप क्या देने आए हैं। अगर ये डिसाइड कर लेते हैं तो मार्केट में अपने आप आपका बैलेंस बन जाएगा। बैलेंस इसलिए बन जाएगा क्योंकि आपने पहले डिसाइड कर लिया ना कि मैं इतना ही दूंगा, मैं पाँच सौ रुपया दूंगा, मैं दो सौ रुपया दूंगा, मैं चार सौ रुपया दूंगा, कोई कहता है मैं दो हज़ार दूंगा, तो ये तो माइंड में आ चुका है कि मैं दो हज़ार दे दूंगा। अब दो हज़ार वो चला भी जाएगा तो आपको दिक्कत नहीं होगा। लेकिन दूसरा चीज़ क्या है, क्या वो दो हज़ार के बदले मुझे पाँच हज़ार चाहिए? अब आपको ये डिसाइड करना है, क्या उस दो हज़ार के बदले आपको पाँच हज़ार चाहिए? तो आंसर आएगा नहीं, ये सही नहीं है। दो हज़ार के बदले पाँच हज़ार मिल जाए तो बहुत अच्छा है। दो हज़ार पर अगर दो हज़ार के लिए अगर आपको हज़ार रुपया भी मिल रहा है, पंद्रह सौ रुपया मिल रहा है, आप तुरंत लीजिए और वहीं से कट कर दीजिए। क्योंकि आप जरा सोचिए कि अभी तो वो दो हज़ार दे रहा था, आपको पंद्रह सौ रुपया दे रहा है, अगर मार्केट फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड में घूम जाएगा तो वो जो दो हज़ार का आपने लॉस सोचा वो तो हो ही जाएगा। तो कम से कम अगर हज़ार रुपया भी आपको मिला पर डे, मान लेते हैं हज़ार रुपया भी, अच्छा पर डे हज़ार रुपया अगर मिलता है तो कम मिलता है क्या? मेरा वन परसेंट चैलेंज आप देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, तिरानवे हज़ार से शुरू किया ना इस सीरीज में, इस मंथ में तिरानवे हज़ार से शुरू किया, वो भी पूरा मंथ के बीच में किया था ना, आठ या बारह तारीख को शायद शुरू किया था, और अभी तक में वो एक लाख पैंतीस हज़ार बन चुका है। किससे? वन परसेंट से। कैसे बना वन परसेंट से? अगर आप मेरे नए व्यूवर हैं तो जाके वन परसेंट चैलेंज देखिए जो Intraday Trading में डालता हूँ। पूरे वन परसेंट को जब आप लेने आते हैं अपने कैपिटल का वन परसेंट, तो बड़ा कैपिटल है एक लाख रुपया है, उसका एक परसेंट कितना होता है? हज़ार रुपया होता है। तो आपको दो हज़ार बन जाएंगे, आपको पाँच हज़ार बन जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपका छोटा है ना, आप कह रहे हैं भाई मुझे ज़्यादा नहीं चाहिए, मुझे हज़ार ही रुपया दे दो, मार्केट आपको दो हज़ार दे देगा। कह चलो ये कम ही मांग रहा है, दे दो, दो हज़ार दे देगा, आप लेके निकल लीजिए ना, कोई टेंशन नहीं। लेकिन अगर आप पाँच हज़ार लेके आएंगे, बीस हज़ार लेके आएंगे और मार्केट को बोलेंगे मुझे पचास हज़ार दो, मैं बीस हज़ार लेके आया हूँ, मुझे पचास हज़ार दो, मार्केट देगा? कभी ना देगा। क्यों? क्योंकि आप ये मैग्नेट का सिद्धांत है, मनी मैनेजमेंट का सिद्धांत है कि बड़ा पैसा छोटे पैसे को अपनी तरफ खींचता है, बड़ा पैसा छोटे पैसे को अपनी तरफ खींचता है, कभी भी छोटा पैसा बड़ा पैसा को अपनी तरफ नहीं खींच सकता। रेयर ऑफ द रेयरेस्ट हो सकता है, आप कहते हो ऑप्शन में हो जाएगा, ये वो एक अपवाद है सर, वो एक अपवाद है, ऑप्शन में पैसे जाते भी तो हैं। तो आप हमेशा ये समझिए कि अगर आप छोटे चीज़ों के लिए आएंगे ना तो बड़े चीज़ अपने आप आपके पास टारगेट प्रॉफिट आ जाएगा। उसमें कहीं आप देख तो रहे, मैं एक परसेंट लेने आता हूँ, तेरह सौ चौदह सौ रुपये, और चार हज़ार बन जाते हैं, पाँच हज़ार बन जाते हैं। कैसे बनता है?
यही चीज़, यही साइकिल मैं हमेशा लेने आया। जब मैं कहता हूँ कि मैं खाना खाने जाता हूँ, भोज खाने जाता हूँ, ठीक है, और मेरी एक आदत है कि मैं एक बार जो प्लेट उठाता हूँ खाने में, कहीं भी घर में भी, है ना, मैं दोबारा नहीं माँगता, ठीक है। जो दे दिया, एक रोटी, दो रोटी, चार रोटी, जो भी है, एक बार जो मेरे प्लेट में आ गया उससे ज़्यादा मैं फिर नहीं लेता। ये मेरी आदत शुरू से बनी, इससे ज़्यादा मैं लेता ही नहीं। अब ये आदत कैसे आ गई? ठीक वही चीज़ मेरा Trading में आदत है कि एक बार जो आ गया ना, एक झटके में मैं लेके बैठ जाता हूँ। एक बार जो एक झटके में आ गया, मैं लिया, काटा, खत्म। उसके बाद मैं देखता भी नहीं, उसके बाद मैं खाना खाता ही नहीं, दिन भर आराम करता हूँ, फिर दिन भर आराम करता हूँ, अपना काम हो गया। तो अगर आप ये माइंड सेट लेके बैठ जाते हैं कि नहीं, हमने एक डिसाइड कर लिया है, या तो हमें आइदर प्रॉफिट होगा या आइदर लॉस होगा, हमें कोई टेंशन नहीं, तब तो आप ट्रेड लगाइए, स्टॉप लॉस लगाइए, टारगेट लगाइए, सिस्टम बंद करके छोड़ दीजिए, आपको दिन भर नहीं देखना है, कोई टेंशन नहीं होगा। लेकिन अगर आप दिन भर सिस्टम देखते हैं तो प्रॉफिट, जो छोटा प्रॉफिट है ना, उसको इग्नोर नहीं करिए। अगर आप वो इग्नोर कर लेंगे ना, अगर आप वो इग्नोर कर लेंगे तो दिक्कत हो जाए, तो फिर वो आपको मजबूर कर देगा लॉस में बैठने के लिए, फिर वो आपको मजबूर कर देगा दोस्तों लॉस में बैठने के लिए। और आपको लॉस में बैठना में आपको खुशी होती है। मैं अगेन बोल रहा हूँ वर्ड, दुख होता है, आप लोग कहते हैं ना लॉस में बैठते हैं दुख होता है, नहीं, खुशी होती है, इसलिए तो बैठते हैं। क्यों बैठते हैं लॉस में भाई? अगर दिक्कत है तो लॉस में नहीं बैठना चाहिए, काट देना चाहिए ना। खुशी होती है तभी तो काट नहीं काट पाते, बैठे रहते हैं। वो इसलिए कि अभी देखते हैं थोड़ा और ऊपर आ जाएगा। एक बार मैं हमेशा सबको कहता हूँ कि अगर आपका पैर में घाव हो गया, कुछ भी हो गया, तो उसका तुरंत इलाज कराते हैं कि उसको छोड़ देते हैं, गैंग्रीन बनने देते हैं, नहीं ना, उसको तुरंत इलाज करते हैं ना उस दवा का, दवा देके। तो जब आपको वो लॉस हो रहा है, लॉस क्या है, वो घाव है, वो दर्द है, वो पेन है, तुरंत पेन किलर खाइए, अपना ट्रेड काटिए, दवा कर दीजिए, खत्म कहानी, ठीक है ना। लेकिन अगर आपको खुशी हो रही है, खुशी हो रही है तो आपने सुना होगा ये कहानी की कहावत कि जो है खुशी जो है बांटने से बढ़ता है। खुशी बांटने से क्या होता है, बढ़ता है। तो जब खुशी बांटने से बढ़ता है तो उसको बढ़ने दीजिए ना। प्रॉफिट मतलब क्या है, खुशी है। आप धीरे धीरे स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए चलिए, आप धीरे धीरे उसके पीछे पीछे चलिए। हो सकता है कम प्रॉफिट हो, स्टॉप लॉस ट्रेलिंग में क्या होगा ना, हो सकता है कम प्रॉफिट हो, लेकिन आप प्रॉफिट में निकलेंगे, कम होगा कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप सेफ रहेंगे। तो कभी भी लोगों को, लोग प्रॉफिट क्यों नहीं काट पाते कि छोटा प्रॉफिट हो रहा है। मैं हमेशा कहता हूँ छोटा बड़ा तो मतलब ही यहाँ पे नहीं है, मतलब है कि आप प्रॉफिट में निकल रहे हैं कि नहीं निकल रहे हैं। चाहे छोटा प्रॉफिट, बनिया देखते हैं ना, बनिया वो पाँच रुपये के प्रॉफिट में भी सामान बेच देता है, कभी कभी बीस रुपये के प्रॉफिट में बेचता है, कभी कभी दो रुपये के प्रॉफिट में भी माल छोड़ देता है बनिया, दुकानदार, किराना स्टोर। क्यों? वो ये माइंड सेट आता है कि दो रुपया कम से कम आया तो गया तो नहीं, तो वो माइंडसेट आपको अपना तैयार करके दोस्तों रखना पड़ेगा। अगर वो माइंडसेट आप रख लेते हैं तभी आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेड कर पाते हैं। बाकी अगर ट्रेनिंग वगैरह करना हो तो मेरा वही Intraday Trading कोर्स स्टार्ट है, अक्टूबर बैच का ENROLLMENT आप मेरे मोबाइल ऐप के थ्रू या फिर मेरे मोबाइल वेबसाइट के थ्रू ENROLLMENT ले सकते हैं।
और चीज़ें मैंने साफ कहा है दोस्तों सबको कि आप अपना रिस्क और रिवॉर्ड डिसाइड करके रखिए। रिस्क तो सबसे पहले, रिवॉर्ड आप डिसाइड ना भी करें कि क्या लेना है, लेकिन क्या देना है ये आपको सबसे पहले डिसाइड करके रखना होता है। क्योंकि अगर ये आप डिसाइड कर लेते हैं कि क्या देना है, देन आप बहुत अच्छा ट्रेडर हैं। क्योंकि हमें ये नहीं पता मार्केट कितना ऊपर जाएगा, हमें ये नहीं पता मार्केट जाएगा कि नहीं जाएगा, लेकिन हमें एक चीज़ पता है कि अगर मार्केट नहीं गया और उल्टा आ गया, मेरे विपरीत चला गया, तो हम कितना दे सकते हैं मार्केट को, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और ये अगर जिसने पता कर लिया ना, वो माशाल्लाह बहुत बढ़िया ट्रेडर होता है। तो सबसे पहले अपने रिस्क को हमेशा पता करिए, रिस्क को हमेशा अपने दिमाग में रखिए। अगर आप वो रख लेते हैं, कर लेते हैं, you are a good trader, very good trader. Passion, अपने अंदर जुनून रखिए, अपने अंदर जज्बा रखिए, मन, अपना साइकोलॉजी को ठीक करिए, मन को ठीक, मन सारे समस्याओं का जड़ ये मन है। ट्रेड करने बैठते हैं, दिमाग में आता है पापा क्या बोलेंगे, गर्लफ्रेंड कहाँ चली गई होगी, बीबी ने क्या खाना बनाया है, है ना, बच्चा स्कूल गया कि नहीं, ये मन व्याकुल हो जाता है। मन को भटकने मत दीजिए। दूसरा, सारे समस्याओं का जड़ ये मन है, तो सबसे पहले मन पे काम करिए, वर्क करिए मन पे। जैसे विवेका जी ने, विवेकानंद जी ने किया था, स्वामी विवेकानंद जी ने, कभी उनको पढ़िए, कभी उनको सीखिए, उनके जीवनी से समझिए कि उन्होंने मन को कैसे कंट्रोल किया, क्या चीज़ें उन्होंने किया। उन्होंने कहा था कि जिसका मन कमजोर है वो कमजोर है, ताकतवर होके भी वो व्यक्ति कमजोर है जिसका मन कमजोर है। और एक कमजोर आदमी जो पतला दुबला सा है, अगर उसका मन पावरफुल है, शक्तिशाली है, वो विश्व विजेता बन जाएगा। वो उसके पास क्षमता है, वो सामने वाले को परास्त कर सकता है, वो दुनिया जीत सकता है। ये विवेकानंद जी का कथन, आप कभी पढ़िए उनको। तो अपने मन को शांत करिए, अपने मन को देखिए, आपको आप कह सकते हैं सर कैसे करें, तो सबसे पहले अगर कुछ नहीं कर सकते ना, तो जॉगिंग कर लिया करिए सुबह सुबह, एक घंटा बीस मिनट पंद्रह मिनट ध्यान कर लिया करिए, थोड़ा कहीं ना कहीं असर करता है। योगा, योग ध्यान करेंगे ना, थोड़ा असर करता है। इस बात को मैं पर्सनली बिलीव करता हूँ। अगर मैं भी कभी फ्रस्ट्रेट हो जाता हूँ तो थोड़ा देर के लिए अगर आप आंख बंद करके सारी दुनिया से इस तरह से अगर आप बैठे रहे ना, आपके दिमाग को बहुत शांति मिलेगा। आप पाँच मिनट कोशिश करिए अपने मन को स्थिर करें, उस वक्त कोई ख्याल नहीं आए दिमाग में, बस ये कोशिश करना। रोज़ ये प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपका मन थोड़ा कंट्रोल होना स्टार्ट हो जाएगा। मैं आपको यहाँ पे योग, योग नहीं सिखा रहा, बल्कि मैं ये बता रहा हूँ कि कैसे आप अपने मन को थोड़ा देर के लिए कंट्रोल कर सकते हैं। यानी पाँच मिनट रोज करिए, धीरे धीरे टाइम बढ़ाइए, पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, लेकिन आपको ध्यान लगाना है। आपको आंख बंद करके पूरा, जैसे कहते हैं ना अनुलोम विलोम, अनुलोम विलोम, प्राणायाम वगैरह कुछ भी करिए, जॉगिंग कर लीजिए, है ना, जोर जोर से हंसिए, जोर जोर से हंसिए, और पार्क में जाके, फील्ड में जाके, इससे क्या होगा ना, आपका मन प्रफुल्लित हो जाएगा। और जिसका मन प्रफुल्लित होता है, अच्छा होता है ना, उसका सब कुछ अच्छा होता है। तो ये देखिए कि मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। तो इस शब्दों के साथ मैं वीडियो को क्लोज करूंगा। पसंद आया तो जरूर फीडबैक करिए, और अगर आर के TRADING मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर सकते हैं लाइव मार्केट में कॉल वगैरह के लिए। और मेरा Intraday Trading कोर्स का ENROLLMENT स्टार्ट है, याद रखिएगा, अक्टूबर बैच के लिए ENROLLMENT ले सकते हैं मेरे मोबाइल ऐप के थ्रू या फिर मेरे वेबसाइट के थ्रू। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।